नमस्कार दोस्तो तो भीबो ने पिछले दिन आपने दो नया स्मार्टपोन लांच किया है जो कि ये भीबो एक सिक्स्टी और एक सिक्स्टी प्रो और ये जो भीबो का एक सीरीज है सबसे फेमास ही इसके कैमेरा ऑप्तिमाइजेशन के खारत क्यूंकि ए दर असल दुनिया क एक लॉक्त ऐसा कैमेरा स्मार्टपोन हमें मिलता है जिसमें आपको इन बिल्ट गिम्बेल कैमेरा सिस्टम देखने को मिलेगा और ये जो भीबो एक सिक्स्टी लांच हुआ है इसका तो तीन में खासी आते पहला तो दुनिया का पहला एक सिनोस वान जीरो इडिरो बाला स वक्त कामेर आज के वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप ग्याजुल चाहिए और ऐसे वीडियो आगी भी देखना चाहते तो ग्याजुल चान को साबचे करना बिल्कुली मत भूलिएगा तो भीबो एक सिक्स्टी और एक सिक्स्टी प्रो के बीच में बहुत सारे सिम मामले में भी दोनों एक्जैक्टी सेम यूँके दोनों पी आपको एक्सिनोस 1080 मिलता है जो कि ये 5 नानोमेटर प्रोसेसार जिसका अंटुटू स्कोर है ऑल्मोस 6,97,000 के आसपास और अगर आप स्नाप्ड्राइकन ट्रिपिलेट के अंटूटू स्कोर की बात करे बहुत अगर आपको बात करे ये दर असल भी बहुत एक्सिक्टी और एक्सिक्टी प्रो का सबसे में चीज़ है जैसे कि बहने आपको कहा कि एक शिक्टी और एकसिक्टी प्रो में जो क्यमेरा का लेंस बहुत प्रोवाइड किया है जे इस कम्पनी में तो एक क्лив स्किक्टी प्रो में मिलता है 48MP में सेंसर जो कि दर असल IMS 598 जिसका aperture F1.8 जिसमें आपको 4 axis OIS देखने को मिलता है और जैसे कि अभी छोटी से वीडियो में भी देख सकते इसका जो में कैमेरा सेंसर बहुत टोटली ऐसे घुमता है पिसलेम कहा सेकते कि भीवो का एक सीरी से दुनिया का सबसे अच्छा वीडियोग्राफी वाला कैमेरा बनता है इसके साथ आपको मिलता है 13MP आल्टरोइट सेंसर जो कि आपको 120 डिग्री तक का आल्टरोइट देगा और ये जो 13MP आल्टरोइट सेंसर ये एक ही साथ मैक्रो सेंसर की सबसे भी काम करता है जो कि आपको 2.5 cm तक का मैक्रो डिस्टेंस देगा और इसके साथ आपको 13MP का टेली फोटो लेंस मिलता है जो कि 2 by 50 mm का है और इसके साथ 8MP का एक पेरिस्कोब लेंस मिलता है जो कि ये f 3.4 और इसमें आपको 5x पेरिस्कोब जूम मिलता है और अकर नॉर्माल भीबो X60 के बार में बात करें इसका मेन 48MP, 13MP, आल्ट्रवाइड और 13MP टेली फोटो इसमें मिलता है लेकिन प्रोब बाले वेरियन पे आपको जो पेरिस्कोब लेंस मिलता था इसमें आपको बोड नहीं मिलता है आगर दुनों के front camera के बार में बात करें दोनों भी आपको 32MP का front camera मिलता है वीबो X60 टोटल तीन वेरियन पे लॉंच हुआ है 8128, 8256 और 12256 GB इसका जो RAM quality भो है दरसल LPDDR4X इसका memory quality ए UFS 3.1 और अगर X60 Pro के बार में बात करें इसका दरसल एक ही वेरियन पे लेवल है जो कि है 12256 GB इसका भी RAM quality है LPDDR4X और इसका भी memory quality है UFS 3.1 और अगर दुनों के price के बार में बात करें भीबो X60 का 8128 GB का price है 3500 E1 मतलब जाबे स्मार्टपन इंडिया में आएगा इसका price शुरू होगा 37000 E1 के असपास इसका 8256 GB का price है 3800 E1 और इसका 12256 GB का price है 4000 E1 और अगर भीबो X60 Pro के बार में बात करें इसका 12256 GB का price है 4500 E1 मतलब जाबे स्मार्टपन इंडिया में आएगा इसका price शुरू होगा almost 48000 E1 तो इस वीडियो के आखिर में अगर मैं अपना opinion दू तो भीबो X60 Pro की बाज़ा मुझे लगते कि यह जो भीबो X60 एक बहुती बढ़िया फोन होगा यूँकि देखे पहला तो इसमें आपको मिलता है Exynos 1080 जो की 5nm प्रोसेसर है बहुती powerful प्रोसेसर है almost Snapdragon 888 के जैसा ही है तो इसी ने मेरे कहाल से आगर आप सोच रहे हो कि आगले 2 या फे 3 वाइने के अंदर 35 से 40,000 रूबिस के अंदर सबसे अच्छा पार्प्रोमेंस वाला सबसे अच्छा camera पार्प्रोमेंस वाला कोई smartphone लेने के लिए तो मेरे कहाल से आपको Vivo X60 सीरीस के लिए वाइट जरूर करना चाहिए इसका 3 रिजिन है पैना थी इसमें आपको Exynos 1080 मिलता है और दूसरा हो सकते कि इसमें आपको 48MP Sony का पूराने लेन्स मिलता है लेकिन उसके साथ आपको In-Build Gimbal Camera Stabilization मिलता है जो कि फोटोग्राफिय और वीडियोग्राफिय में बहुत ज़्यादा मदद करेगा जे इस कंपनी का लेन्स मिलता है और यह तो मुझे आपको कहने की जरूरती नहीं Vivo का जो Camera Optimization वो बहुत ही बढ़िया होता है इसलिए मेरे खाल चाहिए अगर आप आगले दो या फेर मैक्सिमाम तीन मैने के अंदर 35 से 40,000 रुपीज के बीच में कोई सबसे आच्चा Camera Performance वाला स्मार्पोन लेना चाहते तो आपको ज़रूर Vivo X60 स्मार्पोन के लिए वेट करना चाहिए और अगरा Vivo X60 Pro को रिजेट करना चाहते हो तो मेरे खाल से कर देना चाहिए क्योंकि मुझे बिल्खुल भी नहीं लगता कि Vivo X60 के मुकाबले जो प्रो बाला वेडियन जो 8,000 रुपय ज्यादा है वो बिल्खुल भी जस्टिफाइड है और इस स्मार्टपोन गया अगर मैं एक कमी की बात करूँ तो मुझे लगाते कि साइड इसमें LPDDR 5 RAM देखने को मिलेगा लेकिन एक भी वेडियर में आपको LPDDR 5 RAM देखने को नहीं मिला यही मुझे इस स्मार्टपोन के एक लौत है सक कमी लगा वैसे आप मुझे ने जो कम X60 और X60 Pro लांच हो आए एक स्मार्टपोन प्राइस और स्पेक्स के आपको क्यासा लगा इसका जब आप मुझे ने जो कमेशन में देना बिल्कुली मां दुभूलिएगा तो मिलत आगली वीडियो में तब तक स्टे टून और अलोज रिमेंबर ठींक पोजिटिव बी पो स्टेश जेड़ादें